Hello friends, welcome you all in Jarvis campus. आज हम बात करने वाले हैं कि ये जो ट्रायंगल है वो क्या है और उसकी Properties क्या है। तो यहाँ पे जानते हैं कि पहले तो ट्रायंगल किसको बोलते हैं। तो आप सबको यह पता होगा कि ट्रायंगल वो कुछ तीन लाइन से बनता है, राइट, और उसमें कुछ तीन कॉर्नर्स होते हैं। तो ये जो लाइन है और ये जो कॉर्नर्स है उसको क्या बोलते हैं हम, और ये जो पॉइंट्स होते हैं उसको क्या बोलते हैं, वो एग्जैक्टली नेम हमने यहाँ पे सीखना है। तो सबसे पहले यहाँ पे एक एग्जांपल ले लेते हैं। यहाँ पे आपको ये ट्रायंगल दिख रहा है, ये ट्रायंगल ही है, ऐसा कैसे बोल सकते हैं? ट्रायंगल यानी कि एक क्लोज पॉलीगॉन है। तो ये क्लोज है ये, तो क्या यहाँ पे तीन लाइन है, तीनों की तीनों एक दूसरे को मीट कर रही है, यानी कि ये क्लोज्ड है, राइट। अभी यहाँ पे जहाँ पे मीट कर रही है ना तीनों की तीनों लाइन, वो जो पॉइंट्स है उसको हम बोलते हैं वर्टाइसिस, या फिर आप लोगों ने ऐसा भी पढ़ा होगा वर्टेक्स, राइट। फिर अभी यहाँ पे देखो तो ये जो तीनों लाइन है उसको बोलते हैं हम sides of the triangle. And ये जो मीट कर रही है, जिस पॉइंट पे मीट कर रही है, तो वो जो पॉइंट्स है उसको वर्टेक्स ही बोलते हैं, पर उसके यहाँ पे जो कॉर्नर्स है, कॉर्नर्स को यहाँ पे हम क्या बोलते हैं, एंगल्स बोलते हैं, राइट। यानी कि यहाँ पे आप देख पा रहे होगे कि जो एक ट्रायंगल अगर लेते हैं तो उसके अंदर तीन वर्टाइसेस रहते हैं, तीन साइड्स रहती है और तीन एंगल्स मिलते हैं। अगर ये जो ट्रायंगल है, हर बार ट्रायंगल ट्रायंगल ऐसा बोलेंगे तो मेरे को कोई भी प्रॉपर वर्टाइज या फिर कोई प्रॉपर एंगल के बारे में अगर बात करना हो तो नहीं बात कर पाऊंगा। तो इसको नेमिंग कर लेते, जैसे कि यहाँ पे ए बी सी इसको नेम दे देते। अभी यहाँ पे जो ए, ए दिख रहा है, ए, तो उसको सिर्फ ए लिखूं तो क्या मतलब होगा उसका, वर्टाइज होगा या फिर एंगल ए लिखा हुआ है। तो यस, यहाँ पे अगर सिर्फ ए लिखा हुआ होता है तो उसको हम बोलेंगे वर्टाइज ए। पर ए के आगे ये कुछ ऐसा साइन कर देते एंगल के जैसा, तो इसको बोलेंगे हम एंगल ए। अभी ये जो एंगल ए हमने लिखा है उसको ही कुछ दूसरी तरह से अगर मेरे को रिप्रेजेंट करना है तो मैं कैसे लिख पाऊंगा, तो एंगल बी ए सी ऐसा लिखूंगा। तो ये जो बी ए सी लिखूं या फिर सिर्फ एंगल ए लिखूं, दोनों एक ही चीज है, राइट। तो यहाँ पे ये हुआ एक छोटा सा नॉलेज ट्रायंगल के बारे में। अभी यहाँ पे ये चैप्टर में हम क्या सीखने वाले उसके बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पे ये चैप्टर में हम सीखने वाले हैं कि ये जो ट्रायंगल है उसकी कुछ Properties के बारे में सीखने वाले, जैसे कि एंगल्स के अकॉर्डिंग कुछ Properties होंगी, Properties अकॉर्डिंग टू साइड्स होंगी, यानी कि दो साइड्स और एक तीसरी साइड जो है उन दोनों के कुछ बीच में रिलेशन होगा और वो रिलेशन क्या है ये सीखने वाले। साथ ही साथ यहाँ पे एक पाइथागोरियन के बारे में हम सीखने वाले कि पाइथागोरियन का जो रूल है वो क्या है और कौन से ट्रायंगल के लिए हम अप्लाई कर सकते हैं, वो यहाँ पे हम सीखने वाले। तो ये सब जानने के लिए जुड़े रहे हमारे साथ। Thank you.